Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बड़ौदा टी ट्वेंटी की चैलेंज की, जो कि होगा आज के दिन का दूसरा मुकाबला, जो कि होगा यहाँ पर टाइटंस वर्सेस फाइटर के बीच में। तो दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार हम नजर कर लेंगे कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में ले लेके जा सकते हैं। प्लस हम पिच रिपोर्ट के बारे में देख लेंगे एक बार, कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप के लिए परफेक्ट रहने वाला है और कौन सा प्लेयर हमारे लिए वाइस कैप्टनशिप के लिए परफेक्ट रहने वाला है। तो ये सारी डिटेल्स आपको इसी वीडियो में दिख जाएगी। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आपकी तरफ से थोड़ा सा सपोर्ट हमें दिखाना है और हो सके तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और को लाइक शेयर जरूर कर देना है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो ये मैच दोपहर में एक बजे ओलंपिक ग्राउंड वडोदरा में शुरू होगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो क्लीन वेदर है, बारिश का कोई भी चांसेस नहीं है, इक्वली हेल्प मिलेगी। बैट्समैन को थोड़ी बहुत हेल्प मिल सकती है, बॉलर्स को काफ़ी मदद मिल सकती है। यहाँ पर यहाँ पर खास तौर से स्पिनर्स को अच्छी खासी मदद मिल सकती है। आप देखोगे कि दोनों ही टीम में ज़्यादातर स्पिनर आपको देखने को मिलेंगे और पिच पे टर्न अच्छा है तो स्पिनर्स काफ़ी कुछ अच्छा कर सकते हैं। एवरेज स्कोर की माने तो यहाँ पर आपको 120 के 120 रन के आसपास आपको स्कोर बनता हुआ दिखेगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि स्कोर नहीं बनता है। अगर बैट्समैन क्रीज पर टाइम स्पेंड करके खेलता है तो यहाँ पर अच्छा खासा स्कोर भी हो सकता है, जैसे कि एक मैच में 179 तक स्कोर गया है। तो ये कुछ है कि बैट्समैन अगर टिक के खेला, नजरें टिका के खेला तो अच्छा स्कोर भी हो सकता है, लेकिन अभी तक देखने के लिए जाए तो स्पिनर को काफ़ी कुछ मदद मिल सकती है। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो यार telegram channel ज्वाइन करना बनता है। और telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच की हुई है, प्लस आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो आप सीधे जाइए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिए at the rate F T C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, आपको उसे ज्वाइन कर लेना है। टीम टाइटंस की बात करें तो अभी तक दो मैच खेले, जहाँ पर दोनों ही मैच वो जीत के आ रही है। जबरदस्त फॉर्म में है संजय विश्वकर्मा लास्ट मैच में ओपनिंग किया था, जहाँ पर चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, एक विकेट उनको मिला था। और बैटिंग करवाते हुए सोलह रन किए थे। पहली मैच की बात करो तो तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी, लेकिन विकेट उनको नहीं मिला था। साथ में और बैटिंग करवाते हुए सिर्फ दो रन किए थे। तो ये ना लास्ट मैच में उनका सिलेक्शन काफ़ी कम था, लेकिन हमारी टीम में थे वो, क्योंकि हम स्टेटिकल वाइज टीम बनाते हैं और इसके लिए हम लोग जिनके स्टेट्स अच्छा होता है उनको ही हम टीम में मौका देते हैं। और तो आप देख सकते हो कि उन्होंने एक अच्छा मौका, अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, सोलह रन किए थे, साथ में एक विकेट भी लिया था और एक अच्छा परफॉर्मेंस देके गए थे। ओवरऑल स्टेटस की बात करें तो उनका 79 मैच खेले हुए, जहाँ पर सात सौ छः रन है और साथ में हंड्रेड विकेट है उनके खाते में, तो एक अच्छा कुछ कर सकते हैं। आज भी अगर उनको ओवर्स डालने का मौका मिला तो आज भी विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। लक्षित पटियार की बात करें तो पहली दो मैच में 21 और 15 रन का स्कोर किया। ओवरऑल स्टेट्स देखने के लिए जाए तो चौपन रन खेले, जहाँ पर चौपन मैच खेले जहाँ पर तेईस सौ दो रन है और साथ में ग्यारह विकेट भी लिए हुए हैं। सुक्षित सुकृत पांडे, ये इनके टीम के वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। आपको वन डाउन खेलते हुए नजर आएंगे, प्लस ओवर्स भी करते हुए नजर आएंगे। इवन कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप की बात करूँ तो ये हमारे लिए बेस्ट चॉइस होने वाले। उनकी टेप उनकी टीम की भी वो कैप्टनशिप करवा रहे हैं। पहले मैच की बात करूँ तो अड़तीस रन के साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर तीन विकेट उनको मिले। दूसरी मैच की बात करूँ तो दस रन की बैटिंग करवाते हुए साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर तीन विकेट भी लिए थे। ओवरऑल स्टेटस की बात करें तो 92 मैच खेले हुए, जहाँ पर तीन हज़ार तीन सौ पचासी रन है, साथ में छियासी विकेट भी लिए हुए। तो ये हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट चॉइस रहने वाला है। भास्कर टुंगरे की बात करूँ तो उनचालीस मैच खेले हुए, जहाँ पर चार सौ पंद्रह रन किए हुए, जहाँ पर नाइन्टी सेवन विकेट भी उनके खाते में ऐड है। लेकिन यार मुझे समझ नहीं आ रहा है, दोनों ही मैच में उनको सिर्फ एक एक ओवर ही करने को मिली। इवन हम इवन उनके स्टेटिकल के हिसाब से देखने के लिए जाए तो बंदा पूरी ओवर्स करवाता हुआ हमको नजर आना चाहिए, लेकिन सिर्फ दोनों ही मैच में एक एक ओवर से करवाइए। जहाँ पर पहले मैच में उनको विकेट मिला था, जहाँ पर दूसरी दूसरी मैच की बात करो तो उनको विकेट नहीं मिला था और बैटिंग करवाते हुए सत्रह रन भी किए थे। लेकिन अगर दो तीन ओवर डालने का उनका मौका मिला तो एक दो विकेट वो चटका सकते हैं। आदित्य मेनन की बात करूँ तो पिछले दोनों ही मैच में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा। दो दो रन बनाए थे पहले मैच में, दूसरे मैच की बात करूँ तो जीरो रन बनाए थे, तो बिल्कुल परफॉर्मेंस नहीं, नहीं रहा उनका। बाकी ओवरऑल स्टेट्स की बात करें तो नब्बे मैच खेले हुए, जहाँ पर दो हज़ार पाँच सौ छियासठ रन है। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते, plus left arm orthodox off break bowling भी करवा लेते, लेकिन बॉलिंग्स तो नहीं करवाई अभी तक, लेकिन बैटिंग करवाते हुए दो और जीरो रन किए थे। बाकी आपको विकेट कीपिंग करवाते हुए नजर आएंगे। तस्मई बेटाडे की बात करें तो पहले मैच में पंद्रह रन किए थे, दूसरे मैच में तेईस रन किए, साथ में एक ओवर की गेंदबाजी भी की जहाँ पर एक विकेट उनको मिला। ओवरऑल स्टेट्स की बात करें तो अठारह मैच खेले जहाँ पर पाँच सौ अड़तीस रन किए, साथ में दो विकेट भी लिए हुए। रोशन वसावा पहले मैच में तीन रन किए, दूसरे मैच की बात करें तो सिर्फ एक रन किया था, तो इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया। बाकी उनको खेलने का ज़्यादा मौका भी नहीं मिलता। ओवरऑल स्टेट्स की बात करें तो उनतीस मैच खेले जहाँ पर सात सौ तिरपन रन किए, साथ में दो विकेट भी लिए हुए हैं। अनिल त्रिवेदी पहले मैच में सिर्फ बारह रन किए थे, लेकिन दूसरे मैच में पैंतीस रन किए, साथ में एक ओवर की गेंदबाजी भी की जहां पर एक विकेट भी उनको मिला और आठवें नंबर पर आके उन्होंने पैंतीस रन का स्कोर किया था, तो एक अच्छा स्कोर हो सकता है। तो इवन हम उनको हमारी टीम में लेके जा सकते हैं। आपको बैटिंग सेक्शन में दिखेंगे। ओवरऑल वो चौबीस मैच खेले हुए जहाँ पर आठ सौ चौरासी रन है, साथ में अठारह विकेट भी उनके खाते में ऐड है। देव पटेल की बात करो तो पहले मैच में धमाका कर दिया था, तीन पॉइंट चार ओवर की गेंदबाजी की थी जहाँ पर तीन विकेट वो लेके आ गए थे, लेकिन दूसरे मैच की बात करें तो उनको विकेट नहीं मिला था, प्लस बैटिंग करवाते हुए सिर्फ एक रन किया था। सेवेंटी एट में मैच खेले हुए जहाँ पर तीन सौ छत्तीस रन किए हुए, साथ में एक सौ छत्तीस विकेट भी उनके खाते में ऐड है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है उनके स्टेटिकल के हिसाब से। वो आज के हिसाब आज अगर ओवर्स करवाते हैं तो वो उनके पास विकेट लेने का चांसेस है। अगर वो ओवर्स करवाते हैं तो उनके पास विकेट लेने का चांसेस है। आपको स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करवाते हुए नजर आएंगे, प्लस बैटिंग बैटिंग स्टाइल की बात करें तो राइट हैंडेड बैटिंग करवाते हुए नजर आएंगे। शैलेंद्र यादव लास्ट मैच में खेलने का मौका मिला था क्योंकि निसर्ग पटेल नहीं खेले थे, तो उनको खेलने का मौका मिला था, जहां पर दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहां पर विकेट उनको नहीं मिला था। लेकिन अगर निसर्ग पटेल खेलेंगे तो आज उनको एक बार फिर से टीम ड्रॉप कर सकती है। ओवरऑल स्टेट्स की बात करें तो अट्ठाईस मैच खेले जहां पर अट्ठासी रन किए हुए, जहां पर पैंतालीस विकेट भी लिए हुए हैं। लक्षित लक्षित टुक्सिया की बात करें तो नौ मैच खेले हुए जहाँ पर एक सौ इकतीस रन है, साथ में सोलह विकेट भी उनके खाते में ऐड है। पहली मैच में दुर्भाग्यवश उनको विकेट नहीं मिला था, लेकिन दूसरी मैच की बात करें तो तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर तीन विकेट वो लेके आ गए थे, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। बेंच की बात करें तो लास्ट मैच निसार पटेल नहीं खेले थे, जहाँ पर पहली मैच खेले थे, चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर तीन विकेट वो लेके आए थे। ओवरऑल स्टेट्स की बात करें तो उनचालीस मैच खेले जहाँ पर नाइन्टी टू रन है, नाइन्टी टू विकेट्स है और दो सौ चौरानवे रन भी बनाए हुए हैं। तो काफ़ी बढ़िया प्लेयर्स है, अगर जब भी खेलेगा आपको विकेट लेता हुआ नजर आएगा। मोहम्मद मदनी सैयद की बात करें तो उनको टीम ने अभी तक मौका नहीं दिया। ओवरऑल उन्होंने बीस मैच खेले हुए जहाँ पर वन सिक्सटी थ्री रन है, साथ में उनतीस विकेट भी उनके खाते में ऐड हैं। तो टीम फाइटर की बात करूँ तो वो दो मैच खेली है जहाँ पर दोनों ही मैच हार के आ रही है। यहाँ मैंने यहाँ पे मैंने एक एक लिखा है, लेकिन वो उसने दो मैच खेले है जहाँ पर दोनों ही मैच वो हार के आ रही है। तो काफ़ी इतना उन्होंने परफॉर्मेंस से काफ़ी निराश किया है। बाकी यार प्लेयर्स तो अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, लेकिन फिर भी वो नहीं, दुर्भाग्यवश अभी तक टीम जीत नहीं पाई है। भविष्य पटेल आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। ओवरऑल चौबीस मैच खेले हुए जहाँ पर सत्रह सौ चौरानवे रन है, साथ में चौबीस विकेट लिए हुए हैं। तो पहले मैच में उन्होंने तीन ओवर डाली थी, विकेट नहीं मिला था और ओपनिंग करवाई थी जहाँ पर दो रन किए थे, तो उनका परफॉर्मेंस बिल्कुल नहीं था। तो लोगों ने क्या किया ना, अपनी ड्रीम इलेवन टीम में उनको ड्रॉप कर दिया, लेकिन हमने उनको लेके गए। एक बार फिर से स्टेटिकल के हिसाब से हमने टीम बनाई, बंदे ने ओपनिंग करवाया, बारह रन किया, एक बार फिर से निराश किया, लेकिन चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर चार विकेट वो लेके आ गया और अपना काम बन गया। वन साइडेड विनिंग के लिए हमारा हमको काफ़ी हेल्प की, सारी हमारी जो भी लीग थी वो वन साइडेड विनिंग करवाने में हमारी हेल्प की थी। मोहम्मद तोफिल जिलानी की बात करो तो टीम की कैप्टनशिप करवाता हुआ नजर आएगा, आपको विकेट कीपिंग करवाता हुआ नजर आएगा, लेकिन यार दोनों ही मैच में परफॉर्मेंस से हमको निराश किया हुआ है। पहले मैच में सिर्फ एक रन किया था, दूसरे मैच की बात करूँ तो जीरो रन किए थे। हर्ष गलीमट्टी आपको वन डाउन करते हुए नजर आएंगे, जहाँ पर तेरह रन किए थे पहले मैच में, एक ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक विकेट उनको मिला था। दूसरे मैच की बात करूँ तो फोर्टी एट रन का स्कोर किया था, लेकिन ओवर्स नहीं करवाई थी। ओवरऑल स्टेट्स देखने के लिए जाए तो फोर्टी थ्री मैच खेले हुए जहाँ पर ग्यारह सौ सतहत्तर रन है, साथ में तीन विकेट भी लिए हुए हैं। अथर्वा जोशी की बात करें तो उनको तीस, तीस के आंकड़े से बहुत प्यार है, तीस मैच खेले हुए, तीस विकेट लिए हुए और पिछले दोनों ही मैच में तीस तीस रन करके आ गए हैं। <laughs> और ओवरऑल स्टेट देखने के लिए जाए तो चार सौ चालीस रन किए हुए। तो left hand right handed batting करवा लेंगे, प्लस राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी भी करवाते हैं, लेकिन दोनों ही मैच में अभी तक ओवर्स नहीं करवाए। आयुष शिर्के दोनों ही मैच में इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया, बारह रन किया, इसके बाद दो रन किया। ओवरऑल फोर्टी फिफ्टी फोर मैच खेले हुए जहाँ पर चौदह सौ बहत्तर रन किया हुआ है। प्रियांशु भोइटे पहली मैच में बत्तीस रन किए, साथ में एक ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला। दूसरी मैच में सिर्फ तीन रन की बैटिंग करवाते हुए और ओवर्स उन्होंने नहीं करवाई थी। ओवरऑल स्टेट्स उन्नीस मैच खेले जहाँ पर चार सौ चौरासी रन है, साथ में बीस विकेट भी लिए हुए हैं। प्रिंस प्रजापति हमारे लिए एक वेरी इंपॉर्टेंट पिक होने वाले, इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के लिए हमारे लिए बेस्ट चॉइस होने वाले हैं। अड़तीस मैच खेले ओवरऑल जहाँ पर सात सौ पैंसठ पैंसठ रन किए हुए, साथ में साठ विकेट भी लिए हुए हैं। राइट हैंडेड बैटिंग करवाते हुए नजर आएंगे, प्लस आपको स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करवाते हुए नजर आएंगे। पहली मैच में चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर तीन विकेट वो लेके आ गए थे। बैटिंग करवाते हुए पाँच रन किए थे। दूसरे मैच की बात करो तो चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर दो विकेट लेके आ गए थे और साथ में बैटिंग करवाते हुए दस रन भी किए थे।
राज लिम्बानी पहली मैच में चार ओवर्स की विकेट नहीं मिला, लेकिन दूसरे मैच में तीन ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर एक विकेट वो लेके आ गए थे। ओवरऑल स्टेट देखने के लिए जाए तो उनका बारह मैच में सत्ताईस विकेट है, तो एक वेरी इंपॉर्टेंट हो सकता है हमारे लिए। कृतत मेवाड़ा की बात करें तो पहले मैच में पाँच रन किए थे और दूसरे मैच की बात करूँ तो दो ही रन किए थे। तो बैटिंग से इतना कुछ परफॉर्मेंस नहीं दिया, लेकिन लास्ट मैच में तीन ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी, जहाँ पर एक विकेट भी उनको मिला था। ऋषभ जैन दोनों ही मैच में ओवर्स करवाई, पहले मैच में तीन ओवर्स करवाई, पाँच विकेट मिले, सॉरी तीन ओवर्स करवाई, एक विकेट मिला। और लास्ट मैच की बात करें तो दो ओवर्स करवाई, जहाँ पर विकेट नहीं मिला और बैटिंग करवाते हुए दो रन किए। ओवरऑल स्टेट्स देखने के लिए जाए तो उनचास मैच खेले, जहाँ पर सिक्सटी वन विकेट लिए हुए, साथ में चार सौ सत्रह रन भी बनाए हुए हैं। कार्तिक भरवाड़ ओवरऑल छः मैच खेले हुए, जहाँ पर आठ विकेट है और साथ में बत्तीस रन भी किए हुए हैं। तो लेकिन पहली मैच में चार ओवर्स की गेंदबाजी की विकेट नहीं मिला उनको। दूसरी मैच की बात करो तो चार ओवर्स की गेंदबाजी की एक विकेट लेके आ गए थे। अभी भी जनता की नज़र इनके ऊपर नहीं है, लेकिन यार बंदा ओवर ज़बरदस्त करवाता है। इवन बैट्समैन को काफ़ी यहाँ पर उनको ना दिक्कत होती है उनको खेलने में, इनके बॉल खेलने में बैट्समैन को काफ़ी दिक्कत होती है। तो लास्ट मैच में भी उन्होंने एक ओवर मेडन भी करवाई थी, तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अभी भी जनता की नज़र इनके ऊपर नहीं है और हम यहाँ से कार्तिक भरवाड़ को लेके जाएंगे हमारी टीम में। बेंच की बात करें तो आपको रुद्र वैद्य दिखेंगे, जहां पर उन्होंने 36 मैच खेले हुए 303 रन किए, साथ में 32 विकेट भी लिए हुए। टीम ने अभी तक मौका नहीं दिया उनको। और सौरभ चौधरी की बात करें तो 28 मैच खेले, जहां पर 90 रन किए, साथ में 26 विकेट भी लिए हुए हैं। तो इस मैच में हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले पिक यहाँ से कार्तिक भरवाड़, जनता की बिल्कुल नज़र नहीं है तो हम उनको लेके जाएंगे। यहाँ से हम लिम्बानी को ले सकते हैं। प्रिंस प्रजापति हमारे लिए डेफिनेटली पिक रहने वाली है। यहाँ से अथर्व जोशी को हम लेके जाएंगे। यहाँ से गली मटा एक अच्छी पिक हो सकती है। और विकेट कीपिंग सेक्शन में अगर आप लेना चाहे तो यहाँ से तोफिल जिलानी को ले सकते हो। आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपनिंग करवा रहा है बंदा, तो इसको लेना चाहे तो ले सकते हो। भविष्य पटेल हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है, इनको हम लेके जाएंगे। निसर्ग पटेल निसर्ग पटेल अगर खेलते हैं तो उनको हम लेके जाएंगे। और यहाँ से देव पटेल हमारी टीम में रहने वाले हैं और यहाँ से तस्मय बिडाड़े, इनको हम टीम में टीम में लेके जा सकते हैं। लास्ट लास्ट मैच में आप देख सकते हो ओवर्स भी करवाइए तो वेरी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। यहाँ से Sukrit Pandey captainship vice captainship के लिए भी एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं, इवन हमारी टीम में डेफिनेटली रहने वाले हैं। बाकी बात करें यहाँ पर संजय विक्रमा को जनता लेके जाए ना जाए, लेकिन हम उनको लेके जाएंगे। तो चलिए अभी ड्रीम इलेवन की टीम पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैं एक बार फिर से एम तुफैल जिलानी को लेके जा सकता हूँ। आप अगर चाहे तो यहाँ पर ए मेनन को मौका दे सकते हो, लेकिन ए मेनन ने भी बिल्कुल परफॉर्मेंस नहीं दिया अभी तक। तोफिल जिलानी ने भी परफॉर्मेंस नहीं दिया, लेकिन फिर भी हम उनको लेके जाएंगे। ओपनिंग करवाता है तो कभी ना कभी अच्छा स्कोर कर सकता है। बाकी बात करें सिरके की तो थोड़ा सा नीचे खेलने के लिए आता है, तो इसके लिए परफॉर्मेंस करने का मौका उनको कम मिलता है। इसके लिए हम लोग यहाँ से तोफिल जिलानी के साथ जाएंगे। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ से टी बेडाड़े को लिया हुआ है, यहाँ से ए त्रिवेदी को और यहाँ से अथर्व जोशी, ये तीनों हमारी टीम में रहने वाले हैं। लेकिन यार मेरे ना यहाँ से यार एल पटियार को लेने की भी इच्छा है, लेकिन हम लोग यहाँ भी इनको अवॉइड करके जा सकते हैं। आप चाहे तो उनको ले सकते हो।
ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ से सुकृत पांडे हमारी टीम में रहने वाले, भविष्य पटेल और यहाँ से प्रिंस प्रजापति और यहाँ से संजय विश्वकर्मा। आप देख सकते हो कि उनका सिलेक्शन देख सकते हो, दस परसेंटेज सिलेक्शन है, लेकिन बंदा ने लास्ट ओवर लास्ट मैच में ओपनिंग करवाई थी प्लस ओवर्स भी पूरी करवाई थी, तो परफॉर्मेंस करने का उनके पास मौका रहता है, तो इसके लिए हम हम लोग यहाँ से उनको लेके जाएंगे। आप अगर सेफ जाना चाहो तो यहाँ पर गली मटे के साथ जाना चाहो तो जा सकते हो। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ से देव पटेल को मैं लेके जाऊंगा, लक्षित टोक्सिया को लेके जाऊंगा, यहाँ से कार्तिक भरवाड़ को मैं लेके जाऊंगा। आप देख सकते हो कि कार्तिक भरवाड़ का भी सिलेक्शन आप देख सकते हो कि सिर्फ चौदह परसेंटेज है, लेकिन ओवर्स ज़बरदस्त करवाता है। मुझे लगता है कि आज एक दो विकेट वो निकाल सकता है, इसके लिए मैं लेके जा सकता हूँ। आप अगर सेफ जाना चाहे तो यहाँ पर आर लिम्बानी अपने आपके पास अच्छा ऑप्शन है, अगर टुंगरे को लेकर लेके जाना चाहो तो उनको ले सकते हो, या फिर यहाँ से एस यादव ने भी लास्ट मैच में ओवर्स करवाई थी लेकिन विकेट नहीं मिला था, लेकिन अगर निसर्ग पटेल अगर खेलेंगे तो एस यादव नहीं खेलेंगे, तो इसके मतलब ये अगर निसर्ग पटेल खेलेंगे तो हम लोग यहाँ से बॉलर्स को किसी को एक को अवॉइड करके यहाँ से निसर्ग पटेल को ले सकते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हो सुकृत पांडे हमारे टीम में कैप्टन रहने वाले हैं। इवन स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आपको सजेस्ट करूंगा कि उनको कैप्टन बना के जाइए। और वाइस कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप मैंने यहाँ पर प्रिंस प्रजापति को दी है। तो ये कुछ हो सकती है हमारी टीम। आप चाहे तो यहाँ पर भविष्य पटेल को कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो। तो कुछ इस तरह से मेरी टीम रहने वाली है, लेकिन यार याद रहे ये मेरी डेमो टीम है, ये मेरी फाइनल टीम नहीं है। और फाइनल लाइनअप के बाद इसमें काफ़ी सारे चेंजेस होते हुए दिखेंगे आपको। तो सिंपली फाइनल टीम के लिए आपको टे, telegram channel ज्वाइन कर लेना है। तो telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किए हुए हैं, प्लस आपको नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। इन केस लिंक वर्क ना करे तो आप सीधे जाए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, तो उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दे और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए, क्योंकि यार आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो यार पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।